चलिए दोस्तों बात करते हैं इस एक और नए क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा इफ ए इंटू में b is equal to twenty one and a plus b का होल स्क्वायर अपॉन में ए माइनस बी का whole square is equal to twenty five by four और देन द वैल्यू ऑफ, इसकी वैल्यू को सॉल्व करना है। तो इस क्वेश्चन को हम दो तरीके से करेंगे। पहले हम लोग क्या करते हैं, अगर आप थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान दें तो मुझे इसके सामने जो मिल रहा है वो ओड नंबर मिल रहा है ट्वेंटी वन, यानी कि अगर मैं इसके फैक्टर तोड़ूँ, को प्राइम फैक्टर तोड़ूँ, तो मेरे पास में सात इंटू में मेरे पास तीन मिल रहा है और इन दोनों का मल्टीप्लाई करने पे ये ट्वेंटी वन आ रहा है। इसका मतलब अगर मैं ए की वैल्यू यहाँ पर सेवन मान लूँ और बी की वैल्यू मैं थ्री मान लूँ तो ये मेरे पास में टेन हो जाएगा और टेन इंटू में टेन क्योंकि स्क्वायर है अपॉन में ए माइनस बी, ये सेवन है और ये थ्री है तो ये फोर इंटू में फोर हो जाएगा बराबर में ट्वेंटी फाइव बाई में फोर मुझे दे रखा है, इस चार से मैं इसको काटूंगा तो ये पाँच पे जाएगा, पाँच पे जाएगा, यानी ट्वेंटी फाइव बाई में फोर बराबर में ट्वेंटी फाइव बाई में फोर आ रहा है, यानी कि दायां पक्ष बाएं पक्ष के बराबर आ रहा है, left hand side right hand side के बराबर आ रही है। इसका मतलब जो जो मैंने वैल्यू मानी है वो वैल्यू वेरीफाई होगी, तो उन्हीं वैल्यू को आप यहाँ रख दीजिए। तो सेवन का स्क्वायर करेंगे तो मेरे पास फोर्टी नाइन आएगा, थ्री का स्क्वायर करेंगे तो आपका नाइन आएगा, तो ये मेरे पास कितना आ जाएगा फिफ्टी एट। तो यहाँ पर ए की वैल्यू कितनी है आपकी सेवन और बी की वैल्यू कितनी है थ्री, तो सात ते इक्कीस, इक्कीस ते तिरसठ, इसको आप ऐड कर दीजिए, आठ और तीन ग्यारह, छः छः बारह, यानी कि ऑप्शन बी जो है वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। अगर आप इस तरह से नहीं करना चाहते तो फिर कोई बात नहीं, सिंपल सी बात है, सॉल्व कर लेते हैं। इसका स्क्वायर में भेजूंगा तो रूट हो जाएगा, इसका इधर भेजूंगा तो रूट हो जाएगा, और रूट से बाहर मेरी वैल्यू आएगी यानी ए प्लस का बी अपॉन में ए माइनस का बी बराबर में हो जाएगा आपका फाइव बाय में आपका टू। क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते तो फाइव ए माइनस का फाइव बी बराबर में टू ए प्लस का आपका टू बी, इसको इधर भेजूंगा तो थ्री ए बराबर में सेवन बी हो जाएगा। ए की जो वैल्यू होगी वो कितनी होगी आपकी सेवन बाय में सेवन बी बाय में आपका थ्री, ये इसकी वैल्यू हो जाएगी। ठीक, अब ये इसकी वैल्यू हो जाएगी, तो मैं यहाँ पर रख देता हूँ, इसकी वैल्यू को उठा के यहाँ पर रख देता हूँ, यहाँ पर रखता हूँ, तो ये मेरे पास में ए इंटू में बी इक्वल टू में कितना का ट्वेंटी वन दे रखा है, तो यहाँ इसकी वैल्यू रखूंगा तो ए की वैल्यू कितनी है सेवन बी इंटू में बी हो जाएगा, अपॉन में थ्री हो जाएगा, इक्वल टू में ट्वेंटी वन हो जाएगा। आमने सामने की वैल्यू कट जाती है तो सात से इक्कीस यानी बी स्क्वायर इक्वल टू कितना आ जाएगा थ्री इंटू में आपका थ्री आ जाएगा। तो बी की जो वैल्यू आ जाएगी वो आपकी थ्री आ जाएगी। अगर बी की वैल्यू थ्री है तो यहाँ पर आप थ्री रख दीजिए, इससे कट के आ जाएगा, तो ए की वैल्यू आपको मिल जाएगी आपकी सात और बी की वैल्यू आप मिल जाएगी आपकी थ्री, तो यहाँ पे रख देंगे आपका तो सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन, टू का स्क्वायर कितना, सॉरी थ्री का स्क्वायर कितना होगा आपका नाइन, और ये आपका सेवन इंटू में आपका थ्री और इसका जो है सिक्सटी थ्री, इन सबको ऐड करेंगे तो ऑप्शन बी जो है वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट आंसर मिल जाएगा। आई होप आप सभी को क्वेश्चन समझ में आया होगा।